Welcome friends हमारे YouTube channel RK nursing academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। फ्रेंड्स जितने भी क्वेश्चन है सभी प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है, किसी न किसी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, इसलिए स्किप मत करें फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को, उसके बाद आंसर दें फ्रेंड्स। सिंपल क्वेश्चन है। Most reliable method of measuring body temperature is. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। शरीर का तापमान मापने की सबसे विश्वसनीय विधि कौन सी है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स और कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। Most reliable method of measuring body temperature is. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन आपका सी राइट होगा, रेक्टल। ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट होगा, रेक्टल। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम थोड़ा सा एक्सप्लेन देख लेते हैं कि most reliable method for taking body temperature is rectal method. ठीक है फ्रेंड्स, जो मोस्ट रिलायबल मेथड है वो फ्रेंड्स रेक्टल मेथड है। अब यहाँ पे मोस्ट कन्वीनियंट जो मेथड है फ्रेंड्स वो ऑक्सिलरी मेथड है, और लीस्ट रिलायबल मेथड जो है फ्रेंड्स ये भी ऑक्सिलरी है। और फ्रेंड्स यहाँ पे आपका मोस्ट कॉमनली यूज्ड मेथड जो है ये फ्रेंड्स ओरल है, जो आजकल कॉमन यूज किया जाता है फ्रेंड्स ये ओरल है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देख लें कि ओरल का जो टेम्परेचर होता है, ठीक है, अट्ठानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट होता है। ठीक है, अट्ठानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट होता है ओरल। एक्सिला से तापमान लेने पर फ्रेंड्स सत्तानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट, और आप यहाँ पे रेक्टम, ठीक है, रेक्टम पे निन्यानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट होता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो को पढ़ें अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। Endoscopic catheters are sterilised by. Endoscopic catheters को निर्जलित किया जाता है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें किसके द्वारा निर्जलित किया जाता है। Endoscopic catheters are sterilised by. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, सिंपल क्वेश्चन है, आंसर दें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी राइट हो गया, यहाँ पे दो परसेंट ग्लूटर एल्डिहाइड। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, दो परसेंट क्या होगा, ग्लूटर एल्डिहाइड होगा, ऑप्शन यहाँ पे सी आपका राइट है। एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स कि endoscopic catheters, endoscopes, cystoscopes are best sterilised by two percent glutaraldehyde. अगला पॉइंट है boiling hot air oven and autoclaving methods are not used for sterilization of endoscopes. Next friends also refers the table of sterilization method of various instruments.
चलिए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्ड थ्री है। क्वेश्चन नंबर थर्ड को देख लें, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें फ्रेंड्स, अच्छे से पढ़ लें उसके बाद आंसर दें। In children calculation of drug dose is done on the basis of, बच्चों में दवा की खुराक की गणना निम्न के आधार पर की जाती है। बताएं फ्रेंड्स, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, गेस करें। In children calculation of drug dose is done on the basis of, बच्चों में दवा की खुराक की जो गणना है फ्रेंड्स निम्न के आधार पर की जाती है। तो बताएं फ्रेंड्स किसके आधार पर की जाती है, एज, वेट, हाइट, लेंथ। बताएं फ्रेंड्स, सिंपल क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स बताएं, या फिर फ्रेंड्स ऑप्शन बी आपका राइट होगा, वेट। ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट है, वेट के आधार पर की जाती है। अब यहाँ पे drug dose calculation for children is best done by considering weight of the child. ठीक है, जो बच्चों का फ्रेंड्स जो डोज होती है, जो डोज दी जाती है, ड्रग्स की जो डोज दी जाती है, वो फ्रेंड्स जो कैलकुलेशन किया जाता है तो फ्रेंड्स उसके बच्चे की कंसीडर कंसीडर किया जाता है कि बच्चे का वजन कितना है। ठीक है, वजन के अनुसार ही बच्चे को ड्रग की जो डोज है वो दी जाती है। ये सबसे अच्छा मेथड है फ्रेंड्स बच्चों में दवा देने का। चलिए चार नंबर क्वेश्चन को देखते हैं friends. Knee chest position is also known as, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। Knee chest position is also known as, घुटने छाती की स्थिति को किस नाम से भी जाना जाता है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Knee chest position is also known as, simple question है, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, जेनोपेक्टोरल। जीनोपेक्टोरल जो घुटने छाती की जो स्थिति है फ्रेंड्स, इसे एक नाम और है जिसे जीनोपेक्टोरल कहा जाता है। इस नाम से भी हम जानते हैं नी चेस्ट पोजीशन को, जीनोपेक्टोरल पोजीशन। ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा फ्रेंड्स। अब यहाँ पे एक्सप्लेन देख लें कि knee chest position is also term as genupectoral position. ठीक है, इसको इसके नाम से भी जानते हैं, जीनोपेक्टोरल के नाम से भी हम जानते हैं नी चेस्ट पोजीशन को। In knee chest position the client lies on the bed face down, supporting the body with knees, shoulders and chest. अगला पॉइंट है the head is kept turned to one side. Next है this position is given while performing rectal examination.
तो चलिए फ्रेंड्स अगला देखते हैं, पाँच नंबर क्वेश्चन है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर पाँच को, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स, सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, और सभी पूछे गए क्वेश्चन है। While giving enema height of enema can from anus should be, enema देते समय गुदा से एनेमा की ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? बताएं फ्रेंड्स कितने सेंटीमीटर होनी चाहिए। एनेमा देते समय गुदा से जो एनेमा की ऊंचाई है वो कितने सेंटीमीटर तक होनी चाहिए? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा, 45 सेंटीमीटर, 45 सेंटीमीटर होनी चाहिए। गुदा से एनिमा एनिमा की जो ऊंचाई होती है, गुदा से एनिमा की जो ऊंचाई होती है फ्रेंड्स एनस, ठीक है, जो आपका है उससे जो हाइट होती है एनिमा देने की वो फ्रेंड्स 45 सेंटीमीटर होती है। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर छः फ्रेंड्स, बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। Loss of appetite is term as, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Loss of appetite is term as, भूख ना लगना क्या कहलाता है फ्रेंड्स? देखिए फ्रेंड्स सभी को पता होगा, सिंपल क्वेश्चन है, भूख ना लगना क्या कहलाता है? एनोरेक्सिया, अफेजिया, पॉलीफेजिया या फिर एग्नोसिया। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए फ्रेंड्स सभी को पता है कि इसे एनोरेक्सिया कहा जाता है, ठीक है, भूख ना लगना ये एनोरेक्सिया किस श्रेणी में आता है, इसे एनोरेक्सिया कहा जाता है। अब यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स की एनोरेक्सिया, ठीक है, लॉस ऑफ एपेटाइट मतलब भूख ना लगना, भूख की कमी फ्रेंड्स, ठीक है। अफेजिया क्या होता है friends? Loss of ability to swallow, ठीक है, निगलने में जो परेशानी होती है फ्रेंड्स आप, ठीक है, जो ability, loss of ability to swallow. अब यहाँ पे फ्रेंड्स पॉलीफेजिया क्या होता है? तो एक्सेसिव हंगर, ठीक है, ये पॉलीफेजिया है, एक्सेसिव हंगर है ये फ्रेंड्स पॉलीफेजिया है। और एग्नोसिया जो है फ्रेंड्स ये inability to recognise common things persons ETC, जो एग्नोसिया है friends inability to recognise common things या फिर पर्सन्स ईटीसी। तो चलिए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात है, पढ़िए क्वेश्चन नंबर सात को, बताएं क्या होगा इसका right answer. An informed consent is obtained from a pre operative patient to prevent, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें।
An informed consent is obtained from a pre operative patient to prevent. इसे रोकने के लिए ऑपरेशन से पहले रोगी रोगी से एक सूचित सहमति प्राप्त की जाती है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। किसे रोकने के लिए ऑपरेशन से पहले रोगी से एक सूचित सहमति प्राप्त की जाती है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए लीगल इम्प्लीकेशन, ऑप्शन डी यहाँ पे फ्रेंड्स राइट होगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन देखते हैं फ्रेंड्स की informed consent is taken from every patient before any operative और invasive procedure to prevent legal complication. चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर एट है, देखिए सिंपल क्वेश्चन है, अभी जस्ट आपने पढ़ा था। तो यहाँ पे फ्रेंड्स 98.6 फ़ारेनहाइट is equal to, ये फ्रेंड्स किसके बराबर होता है? जो अट्ठानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट है ये बराबर है। तो देखिए सभी को पता है फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। जो आपका अट्ठानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट है वो इक्वल है सैंतीस डिग्री सेल्सियस के, ठीक है, थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस के बराबर है, इक्वल है। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम थोड़ा देख लेते हैं, इसका फार्मूला वगैरह भी देख लेते हैं कि किस तरह इसे निकाला जाता है, ठीक है। फ़ारेनहाइट को हम सेल्सियस डिग्री सेल्सियस में कैसे बदलते हैं, ठीक है। तो अट्ठानवे दशमलव छः Fahrenheit is equal to thirty seven degree Celsius, मतलब सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स ये फार्मूला फॉर कन्वर्जन है, ठीक है। यहाँ पे फ़ारेनहाइट टू सेल्सियस, फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में बदलने के लिए जो फ्रेंड्स सूत्र होता है, ठीक है, जो फार्मूला होता है ये होता है आपका फार्मूला कि, ठीक है, C equal to F minus thirty two into five by nine, ठीक है। इस फार्मूले से आप क्या करेंगे कि फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में बदलेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो आपकी दे रहा था फ्रेंड्स, ये जो आपका फ़ारेनहाइट कितना था, तो यहाँ पे दे रहा था देखिए अट्ठानवे दशमलव छः दे रहा था, और ये आपका फार्मूला में बत्तीस पहले से ही रखा है, और यहाँ पे मल्टीपल में फ्रेंड्स यहाँ पे जो आपका दिया है ये पाँच बटे नौ, ठीक है। अब आप क्या करेंगे कि, कि फ्रेंड्स यहाँ पे अट्ठानवे दशमलव जो छः दिया है वो इसमें बत्तीस को माइनस कर देंगे तो यहाँ पे फ्रेंड्स छाछठ आ जाएगा, छाछठ दशमलव छः आ जाएगा। और जो आपका पाँच बटे नौ है फ्रेंड्स इसको इसको हम जैसे कहते हैं ऐसा यहाँ पे उतार देंगे सेम। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आप चाहें तो इसको नौ से पहले डिवाइड कर लें, छाछठ को नौ से छाछठ को काट दें, या फिर आप पहले मल्टीपल कर लें, छियासठ दशमलव छः को पाँच से मल्टीपल कर दें अर्थात गुणा कर दें, उसके बाद आप नौ से काट दें, ठीक है। तो या फिर आप जब यहाँ पे गुणा करेंगे फ्रेंड्स छियासठ दशमलव छः को, ये जो आपका छियासठ दशमलव फ्रेंड्स छः है इसको पाँच से जब आप मल्टीपल करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या आएगा, तीन सौ तैंतीस आएगा, ठीक है, तीन सौ तैंतीस आएगा, तीन सौ तैंतीस बटे नौ आएगा। आप तीन सौ तैंतीस को फ्रेंड्स तीन सौ तैंतीस बटे नौ। अब नौ को, नौ का जो भाग है फ्रेंड्स हम डिवाइड कर देंगे तीन सौ तैंतीस को, ठीक है, नौ तीन सौ तैंतीस को नौ से डिवाइड करेंगे तो फ्रेंड्स ये आ जाएगा आपका सैंतीस, ठीक है, कितना आएगा सैंतीस आ जाएगा। तीन सौ जो तैंतीस है आपका, इसको हम डिवाइड करेंगे नौ से तो फ्रेंड्स यहाँ पे थर्टी सेवन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका निकल के आया थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस, ठीक है, मतलब सैंतीस डिग्री सेल्सियस। तो चलिए फ्रेंड्स हम क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन को पढ़ें, उसके बाद आंसर दें क्या होगा इसका राइट आंसर, पहले अच्छे से पढ़ लें। While performing tracheostomy suctioning, while performing tracheostomy suctioning, the nurse should withdraw the catheter after applying inter, uh, intermittent suction for maximum. Tracheostomy suction करते समय नर्स को अधिकतम के लिए रुक रुक कर सक्शन लगाने के बाद कैथेटर को हटा देना चाहिए। बताएं फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप बहुत बार पढ़ चुके हैं ये क्वेश्चन, कई बार क्वेश्चन पढ़ चुके हैं। अब आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा दस सेकेंड, ठीक है, ऑप्शन ए आपका राइट होगा दस सेकेंड। यहाँ पे आप देख लें फ्रेंड्स कि प्रोलॉन्ग्ड सक्शन में भी may may cause apnoea, prolonged suction suctioning may cause apnoea. चलिए दस नंबर क्वेश्चन है, देख लें इसे। Intraosseous injection is given in, intraosseous injection दिया जाता है, बताएं फ्रेंड्स ये कहाँ पर दिया जाता है। Intraosseous injection is given in, simple question है फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए फ्रेंड्स ये बोन मैरो में दिया जाता है, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, ये बोन मैरो में दिया जाता है। चलिए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे इलेवन है। Collapsing pulse is also known as, collapsing pulse is also known as, collapsing pulse को किस नाम से भी जानते हैं और किस नाम से जानते हैं फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। कोलैप्सिंग पल्स को और किस नाम से जानते हैं। देखिए फ्रेंड्स ऑनलाइन क्लास लेने के लिए आप हमारे eight double zero nine zero three one six eight zero इस चैनल पर फ्रेंड्स हमें कॉल कर सकते हैं। आप व्हाट्सएप के माध्यम से भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जो भी कैंडिडेट जो इंटरेस्टेड हैं ऑनलाइन क्लास लेना चाहते हैं फ्रेंड्स, वो हमारे इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, आठ सौ नब्बे इकतीस छः सौ अस्सी, ठीक है, इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। आप चाहे कॉल करके भी संपर्क कर सकते हैं और व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से भी आप व्हाट्सएप के माध्यम से भी आप संपर्क कर सकते हैं फ्रेंड्स। आप मैसेज के माध्यम से भी करने या आप कॉल करके। तो चलिए फ्रेंड्स बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें।
तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे option C, sorry option B यहाँ पे राइट होगा, वाटर हैमर पल्स। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, वाटर हैमर पल्स। चलिए यहाँ पे एक्सप्लेन देखते हैं फ्रेंड्स की collapsing pulse is also known as water hammers pulse और कोरिगन्स पल्स। टर्म जो आपका collapsing pulse is used to describe a pulse with a rapid upstroke and descent characteristically seen in aortic regurgitation. कहने का मतलब है फ्रेंड्स कि rapidly increasing and subsequently collapsing. चलिए फ्रेंड्स हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर बारह। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन को पढ़ लें उसके बाद आंसर दें friends. Which of the following type of handage sorry bandage is used for head injury. Which of the following type of bandage is used for head injury. सिर की चोट के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार की पट्टी का उपयोग किया जाता है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। जो सिर में चोट लगती है उसके लिए किस प्रकार की पट्टी का उपयोग किया जाता है फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी राइट होगा, कैपलाइन। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, कैपलाइन। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि capline bandage is used for dressing a patient with head injury. Spiral bandage is used for hands, legs, fingers. Next है spica is is the improvised form of figure of height sorry eight bandage. Spica is used for thumb, shoulders and thigh. Spica is used for thumb friends, shoulders और आपका थाई, ठीक है, इसके लिए यूज करते हैं। और जो स्पाइरल बैंडेज होता है फ्रेंड्स वो फ्रेंड्स हैंड्स, लेग्स और फिंगर्स के लिए यूज करते हैं। जो आपका कैपलाइन बैंडेज है वो friend dressing a patient with head injury, ठीक है, वो हेड इंजरी में यूज करते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन को पढ़ें उसके बाद आंसर दें। थर्टीन नंबर क्वेश्चन पढ़ लें अच्छे से। Which of the following nursing action is considered as malpractice. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। Which of the following nursing action is considered as malpractice. निम्नलिखित में से कौन सा नर्सिंग कार्य कदाचार मना मना होता है फ्रेंड्स? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर।
कदाचार माना जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा नर्सिंग कार्य कदाचार माना जाता है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, पढ़ लें इसे अच्छे से। देखिए, if nurse administer wrong medicine, ठीक है, ये भी फ्रेंड्स राइट है। If nurse forget to administer medicine, ये भी फ्रेंड्स राइट है आपका। If nurse does not read the label written on the medicine, तो फ्रेंड्स ये भी राइट होगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपका ऑप्शन डी राइट होगा, all of the above condition. ठीक है, इन सभी कंडीशन में फ्रेंड्स क्या होता है, कदाचार माना जाता है। क्या होता है फ्रेंड्स, जितनी भी यहाँ पे नर्सिंग की जो कार्य हैं फ्रेंड्स, ये फ्रेंड्स क्या है, यहाँ पे कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा नर्सिंग कार्य कदाचार माना जाता है। तो फ्रेंड्स ये क्या है, जितने भी दिए हैं यहाँ पे ऑप्शन ए बी सी, ठीक है, ये तीनों क्या है, कदाचार माने जाते हैं। ऑप्शन डी राइट होगा। क्वेश्चन को पढ़ें फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर चौदह है आपके स्क्रीन पर, पढ़ लें क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को। Which of the following tables is used by the patient for the purpose of reading, written and sorry writing and taking meals. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Which of the following tables is used by the patient for the purpose of reading, writing and taking meals. निम्नलिखित में से किस तालिका का उपयोग रोगी द्वारा पढ़ने, लिखने और भोजन करने के लिए किया जाता है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। सिंपल क्वेश्चन है, पढ़ने क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, over bed table. Option B आपका राइट होगा फ्रेंड्स। चलिए यहाँ पे एक्सप्लेन देखते हैं फ्रेंड्स कि over bed table is used by the patient for the purpose of reading, writing and taking meals. Sometimes cardiac table is used as over bed table. Beside table is used for the purpose of keeping और स्टोरिंग पेशेंट पर्सनल आइटम्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। पढ़ें क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को कि rectal rectal tube should not be kept in place for more than. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर कि रेक्टल ट्यूब को अधिक समय तक एक जगह पर नहीं रखना चाहिए। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो कितने समय तक रखना चाहिए, रेक्टल ट्यूब को अधिक समय तक एक जगह पर नहीं रखना चाहिए। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, कितने से अधिक समय तक नहीं रखना चाहिए आपको बताना है, क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन आपका डी राइट होगा, ट्वेंटी मिनट्स। ठीक है, ऑप्शन डी आपका राइट होगा। जो रेक्टल ट्यूब होते हैं उनको अधिक समय तक, मतलब कि बीस मिनट से अधिक समय तक एक जगह नहीं रखना चाहिए। ऑप्शन डी आपका राइट होगा।
चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 16 है, पढ़ लें क्वेश्चन नंबर 16 को। In following which is the first sign of testicular cancer. निम्नलिखित में से वृषण कैंसर का पहला संकेत कौन सा है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। जो वृषण कैंसर होते हैं उनका पहला संकेत पूछा गया है कि कौन सा होता है। बताएं फ्रेंड्स क्या होता है इसका पहला संकेत पूछा गया आपसे। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं, बताएं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, पेनलेस एनलार्जमेंट ऑफ टेस्टिस। देखिए फ्रेंड्स जो दर्द रहित तरीके से जो आपके टेस्टिस बढ़ते हैं, ठीक है, जिनमें दर्द नहीं होता है और आपके टेस्टिस क्या है बढ़ते रहते हैं, तो फ्रेंड्स ये क्या होता है कि वृषण कैंसर का ये संकेत माना जाता है, पहला संकेत माना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन देख लें कि painless enlargement of testis is first clinical sign of testicular cancer. Pain, haematuria and dysuria are later sign of testicular cancer. ठीक है, ये तो सब बात के जो साइन है, पहला जो फर्स्ट साइन है फ्रेंड्स वो आपका पेनलेस एनलार्जमेंट ऑफ टेस्टिस है। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 17 नंबर क्वेश्चन को पढ़ें फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 17 है, पढ़ लें से उसके बाद आंसर दें। In an healthy person stroke volume is about, एक स्वस्थ व्यक्ति में स्ट्रोक की मात्रा लगभग कितनी होती है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। In an healthy person stroke volume is about, एक स्वस्थ व्यक्ति में जो स्ट्रोक की जो मात्रा होती है वो लगभग कितनी होती है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा, 170 एम एल, 170 एम एल, ऑप्शन डी आपका राइट है। अब यहाँ पे एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स थोड़ा सा कि stroke volume is an healthy individual is about 70 M L. तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो आपका आंसर दिया हुआ है ये वो जो गलती से फ्रेंड्स 170 टाइप हुआ है, बट यहाँ पे 170 नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन के अनुसार जो है यहाँ पे 170 दिया गया है, बट ये आपका सी राइट होगा। ठीक है, 70 एम एल, ठीक है, 70 एम एल। ये फ्रेंड्स कितना होता है यहाँ पे, ये फ्रेंड्स 50 एम एल से 100 एम एल तक होता है फ्रेंड्स। ठीक है, 50 एम एल से 100 एम एल। देखिए फ्रेंड्स ये क्या होता है कि stroke volume is the difference between end diastolic and end systolic volumes. It is the volumes ejected the each heart beat. Friends the normal range is 50 to 100 M L. ठीक है, जो मैंने अभी आपको बताया है। ठीक है, जो आपकी नॉर्मल जो रेंज है कि द, कि the normal range 50 to 100 M L. In the friends ICU stroke volume is usually measured by the pulmonary artery catheters and is reported as cardiac output. तो फ्रेंड्स ये आपकी इतने के बीच में होती, ठीक है। यहाँ अब यहाँ पे फ्रेंड्स जो इसके क्वेश्चन के अनुसार जो राइट आंसर होगा वो फ्रेंड्स सेवेंटी एम एल होगा, ठीक है। क्वेश्चन के अनुसार राइट आंसर सेवेंटी एम एल होगा, क्योंकि एक स्वस्थ व्यक्ति में स्ट्रोक की लगभग जो मात्रा पूछी गई है वो सेवेंटी एम एल होती है। यहाँ पे आप जो देख रहे थे फ्रेंड्स एक्सप्लेन, ये फिर से एक बार देख लें कि stroke volume in an healthy individual is about seventy M L, ठीक है। Stroke volume is the volume for blood ejected, जैसे कि अभी आपने एक्सप्लेन मैंने किया था थोड़ा सा, ठीक है। Stroke volume is the volume of blood ejected from left ventricular to systematic sorry systemic circulation during each heart beat. Cardiac output equal to stroke volume into friends, यहाँ पे देखिए एक्स नहीं है, यहाँ पे मल्टीपल है, ठीक है, इनटू हार्ट रेट। यहाँ पे स्ट्रोक जो स्ट्रोक वॉल्यूम और यहाँ पे गुणा है फ्रेंड्स, ये गुणा का निशान जिसे कहते हैं कि, ठीक है, ये जो मल्टीपल का वाला, ठीक है, तो हार्ट रेट। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर अठारह है, पढ़ लें क्वेश्चन नंबर अठारह को, उसके बाद आंसर दें फ्रेंड्स, क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। क्वेश्चन नंबर एट्टीन को पढ़ लें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। What is the correct order of five stages of dying person. व्यक्ति के मरने की पांच अवस्थाओं का सही क्रम क्या है बताएं फ्रेंड्स। व्यक्ति के मरने की जो पांच अवस्थाएं हैं उनका सही क्रम बताना है आपको, क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा, denial, anger, bargaining, depression, acceptance, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा। व्यक्ति की जो मरने की पांच अवस्थाएं हैं उनका सही क्रम बताना था, तो ऑप्शन डी आपका राइट होगा। चलिए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, बताएं क्या होगा इसका right answer. Which of the following type of bandage is used for collar bone fracture. Collar bone fracture के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार की पट्टी का उपयोग किया जाता है बताएं फ्रेंड्स, क्या होगा इसका राइट आंसर। अभी आप पढ़ चुके हैं, तो फ्रेंड्स गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, फिगर ऑफ एट बैंडेज, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा।
चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ये फ्रेंड्स हमारा लास्ट क्वेश्चन है। बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका right answer. In the following which is the most important part of nursing process. देखिए निम्नलिखित में से नर्सिंग प्रक्रिया का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। In the following which is the most important part of the nursing process. निम्नलिखित में से नर्सिंग प्रक्रिया का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? गेस करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। ये फ्रेंड्स हमारा लास्ट क्वेश्चन है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। और फ्रेंड्स जो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है फ्रेंड्स क्लास लेने के, ऑनलाइन क्लास लेने के लिए, वो हमारे इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, eight double zero nine zero three one six eight zero. ठीक है, ये हमारा व्हाट्सअप ग्रुप नंबर भी है। और फ्रेंड्स आप हमें मैसेज के माध्यम से आप संपर्क कर सकते हैं या फिर हमें कॉल के माध्यम से भी आप संपर्क कर सकते हैं। जो भी कैंडिडेट हैं इंटरेस्टेड हैं क्लास लेने के लिए। तो बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, असेसमेंट ऑफ the problems और नीड्स the patient. Option A आपका राइट होगा। यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण भाग है फ्रेंड्स, ये नर्सिंग प्रक्रिया का सबसे महत्वपूर्ण भाग है कि असेसमेंट ऑफ the problems और नीड्स ऑफ the patient. अब यहाँ पे फ्रेंड्स देख लें कि देखिए friends there are five component of nursing process. ये फ्रेंड्स ये पांच कंपोनेंट हैं नर्सिंग प्रोसेस के। असेसमेंट हो गया, नर्सिंग डायग्नोसिस हो गया, प्लानिंग हो गया और इम्प्लीमेंटेशन और इवैल्यूएशन। ठीक है फ्रेंड्स, ये महत्वपूर्ण आपके भाग हैं। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।